नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। इन दिनों फोन कॉल्स पर फ्रॉड के मामले बहुत ज़्यादा बढ़ते नजर आ रहे हैं और इस बार तो फ्रॉडस्टर्स इतने स्मार्ट हो गए हैं कि उन्होंने कस्टमर केयर जैसे दिखने वाले नंबर्स खरीद लिए हैं और इन नंबर्स से कस्टमर्स को कॉल करते हैं, ऐसा अपने आप को बताते हैं कि वो बैंक कर्मी हैं और इस दौरान वो कस्टमर्स से उनकी बैंक की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। यही कारण है कि हाल ही में कुछ बैंक्स ने अपने वार्निंग्स जारी किए हैं, अपने लोगों तक ये नंबर्स सेंड किए हैं, पहुंचाए हैं और कहा है कि इस तरह के नंबर से कॉल आए तो अपनी डिटेल्स ना दें और फ़ोन ही मत उठाएं। एक्चुअली SBI ने ये किया है। SBI ने हाल ही में दो नंबर जारी किए हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि ये number SBI customer care number कहा जा रहा है, लेकिन हम इस नंबर का इस्तेमाल नहीं करते हैं। ये फ्रॉड्स सबसे पहले जस्ट डायल से लोगों का डेटा खरीद लेते हैं और डेटा खरीदने के बाद ये कस्टमर केयर जैसे दिखने वाले नंबर से इन लोगों को कॉल करना शुरू करते हैं। SBI ने जो संदेश जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है कि ये जो नंबर है one eight six zero one eight zero one two nine zero या फिर one eight double zero one eight zero one two nine zero जैसे नंबर से हम कॉल नहीं करेंगे। अब सुनने में और देखने में ये नंबर्स किसी भी कस्टमर केयर नंबर जैसे दिखते हैं, लेकिन ये बैंक के नंबर है ही नहीं। इन नंबर से फ्रॉडस्टर्स कॉल करते हैं। हाल ही में फरीदाबाद में एक शख्स के साथ ऐसा ही फ्रॉड हुआ जहां पर इस नंबर से कॉल करके एक शख्स ने खुद को बैंक कर्मी बताया और कहा कि हम आपके क्रेडिट कार्ड पर लिमिट बढ़ा रहे हैं और उस चक्कर में उसने सामने वाले के कार्ड नंबर के साथ साथ सीवीवी नंबर भी ले लिए और उसके बाद उसके साथ बड़ी धोखाधड़ी कर दी। सबसे बड़ी बात, इन फ्रॉड्स ने SBI के नाम से गूगल पर भी इन्हीं नंबर्स को सेव कर दिया है, जिस कारण कोई यूजर अगर SBI bank तक पहुंचना चाहता है तो उन्हें ये फ्रॉड्स के नंबर मिलते हैं और जैसे ही कस्टमर उन्हें कॉल करता है तो ये फ्रॉड्स उसे फंसाना शुरू कर देते हैं। इस तरह के फ्रॉड से बचने के कुछ तरीके हैं। सबसे बड़ी बात तो अगर आप किसी भी बैंक का कोई कस्टमर केयर नंबर जानना चाहते हैं तो आप सीधा उस बैंक की वेबसाइट पर जाइए और वहां पर जो नंबर है उसी पर विश्वास कीजिए। इसके अलावा कोई भी बैंक का जो कर्मचारी है वो आपको फ़ोन पर कार्ड की डिटेल या ओटीपी या कोई भी पासवर्ड सीवीवी नहीं मांगेगा। अगर कोई भी आपको इस तरह का कॉल करता है तो फिर आप उसकी पुलिस में शिकायत कर सकते हैं। सतर्क रहें, ध्यान रखें। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।